दोस्तों, असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा ने अभी हाल ही में राज्य के विभिन्न क्षेत्रों में पच्चीस मेगावाट उत्पादन क्षमता वाले चार नए सौर ऊर्जा परियोजना को लॉन्च करने जा रहा है और इसके साथ ही उन्होंने ये भी ऐलान किया है कि दो हज़ार मेगावाट solar power को विकसित करने के लिए स्टेट गवर्नमेंट दस हज़ार करोड़ रुपए खर्च करेगी। अगर ये सोलर प्लांट बनकर तैयार हो जाता है तो असम को बिजली के लिए दूसरे स्टेट पर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा। इस प्रोजेक्ट के तहत असम सरकार दो जगह पर सोलर प्लांट लगाने वाली है। इसमें से पहली सोलर पावर का निर्माण I V C company and N L C India limited company मिलकर संयुक्त रूप से करेगी। आपको बता दें कि पहला मेगा solar power plant पचपन सौ करोड़ रुपए की लागत से बनेगा, तो वहीं दूसरा solar power plant चार हज़ार करोड़ रुपए की लागत से बनेगा, जिसको बनाने का काम Assam power generation corporation limited company अकेले खुद करेगी। इस प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए चार हज़ार करोड़ रुपए का लोन एशियन डेवलपमेंट बैंक से लिया जाएगा। तो दोस्तों, आपको ये महत्वपूर्ण जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।